Hello viewers, welcome to my YouTube channel paramount English study with Rajan sir. आप लोगों के लिए यहाँ पर जो है कई चीज़ें हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड, यूजीसी नेट, पीजीटी, टीजीटी, राजकीय एलटी ग्रेड, लोक सेवा आयोग, लेक्चररशिप, वेटिंग लिस्ट, न्यू वैकेंसी, advertisement, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिलने वाली हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें। फर्स्ट, पहला जो चीज़ है आपके सामने वो ये है कि असिस्टेंट प्रोफेसर जो U P H E S S C का जो है एग्ज़ाम हुआ था, एडवर्टीजमेंट नंबर फिफ्टी, जो प्रयागराज में इसका एग्ज़ाम हुआ तीन चरणों में, thirty October, thirteen November and twenty eight November. इसमें आपको मालूम है कि दो दो पालियों में परीक्षाएँ कराई गई, कुल मिला के छः पालियाँ हुई थी, तीन चरण थे, परीक्षाएँ ख़त्म हो चुकी हैं। अब परीक्षा के बाद आंसर की जो है वो जारी होना भी शुरू हो गया है और इसके लिए आपत्तियाँ भी मांगने के लिए डेट दे दिया गया है। अब आप ये आशा कर सकते हैं कि आंसर की का आ जाना, आपत्तियों को मांगना, इससे ये स्पष्ट हो रहा है कि आप लोगों का जो रिटर्न का रिजल्ट है वो शीघ्र ही निकालने का प्रयास किया जाएगा। चूँकि असिस्टेंट प्रोफेसर की अगली वैकेंसी भी आने को है और उसके लिए एक दो महीने का समय लगेगा और वो भी वैकेंसी आपके सामने आ सकती है। ये था आपका असिस्टेंट प्रोफेसर जो उच्चतर शिक्षा आयोग उत्तर प्रदेश का। दूसरा यूजीसी नेट का आप एग्ज़ाम जानते हैं, ऑनलाइन एग्ज़ाम जो है कंटिन्यू चल रहा है। जो अन्य सब्जेक्ट अब आगे के हैं, जैसे संस्कृत का सब्जेक्ट है, अब उसके लिए भी जो डेट एडमिट कार्ड सब जारी हो गए हैं, आप उसको जा कर के देख सकते हैं साइट पर। आगे की जो चीज़ें जो भी सब्जेक्ट बचे हुए हैं उनके एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड भी डाउनलोड किए गए हैं। ये एग्ज़ाम का रिजल्ट आप लोगों का जनवरी में आने का चांस रहेगा यूजीसी नेट का, क्योंकि जब तक फाइनल एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं होता है तब तक रिजल्ट आने की पॉसिबिलिटी नहीं है। नेक्स्ट है आपका ये राजकीय एलटी ग्रेड। राजकीय एलटी ग्रेड का जो न्यू एडवर्टीजमेंट है और वेटिंग लिस्ट है। वेटिंग लिस्ट आने की जो संभावना बनी थी अभी तक नहीं आ पाई है, लेकिन वेटिंग लिस्ट की आ सकती है कुछ सब्जेक्ट में, कुछ सब्जेक्ट में आ सकती है। तीन, दो या तीन सब्जेक्ट की बात जो जानकारी मिल पा रही है उसमें आपका वो कौन सा सब्जेक्ट है वो भी आपको बता दिया जाएगा कि किस सब्जेक्ट में आपका चांस है कि उसका वेटिंग लिस्ट आ सकता है। वो मैथमेटिक्स का, इंग्लिश का, साइंस का, फिजिकल एजुकेशन, और कुछ सब्जेक्ट हो सकते हैं आपके जो भी वो आपको बताया जाएगा। नेक्स्ट है आपकी चीज़ें राजकीय इंटीग्रेट की वैकेंसी से रिलेटेड। वैकेंसी आप लोगों को बताए थे कि आप लोगों के दिसंबर के लास्ट में या जनवरी के फर्स्ट सेकंड वीक तक आएगी। राजकीय इंटीग्रेट की पॉसिबिलिटी भी वैकेंसी की पहले बन रही है और ये कार्य चूँकि अधियाचन का उनका पूरा हो चुका है, इसलिए राजकीय इंटीग्रेट की वैकेंसी आ सकती है जल्दी दिसंबर के लास्ट तक या जनवरी के फर्स्ट वीक में देखा जा सकता है। वहीं माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से रिलेटेड वेटिंग लिस्ट का जो मैटर है, जो टेन परसेंट का मैटर था, उस पर विज्ञप्ति जारी होने की बात थी। तीन चार दिन में विज्ञप्ति कोई आ सकती है, ऐसी सूचना मिल रही है। और वो आपका टेन परसेंट का जो वेटिंग लिस्ट था 2016 का, उसमें लोगों की ज्वाइनिंग अविलंब कराने की बात की जा रही है। और जो नेक्स्ट आपका 2021 की वैकेंसी थी, जिसका वेटिंग लिस्ट जो है अभी कार्य चलेगा, उसमें दो दो महीने, तीन महीने लग सकते हैं। हाँ, न्यू वैकेंसी की बात है तो न्यू वैकेंसी आपकी जो सत्ताईस या ट्वेंटी सेवन थाउजेंड की बात हो रही है, उसमें टाइम लगेगा और ये आपकी वैकेंसी अब जनवरी में ही आने की चांस बन रहे हैं। दिसंबर में लास्ट तक हो सकता आ जाए, लेकिन जनवरी में ही चांस इसके ज़्यादा बन रहे हैं, क्योंकि अभी अधियाचन लेने का कार्य होगा। अधियाचन लेने के बाद उसमें समय लगेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा। आप जानते हैं पोर्टल तो ओपन है और अधियाचन लेने का कार्य जो है उसको लेने के बाद सारे सबमिशन को देखना, एक बार फिर से उसको चेक करना कि कितना अधियाचन सही है, कितना नहीं सही है, कितने सब्जेक्ट में है, किस कैटेगरी में है, ये सारी चीज़ों को देखने के बाद तब विज्ञापन जारी हो पाता है। ये था आपका यहाँ तक। इसके बाद आती है बात आपकी लोक सेवा आयोग में लेक्चरशिप का जो रिटर्न का एग्ज़ाम था, जो अभी तक नहीं आ पाया। संभावना पॉसिबिलिटी तो उसकी बनी हुई थी सत्ताईस नवंबर से, आवाज़ हो गया आपका इलेवन दिसंबर और रिजल्ट नहीं आया। वो रिजल्ट आपका अब आने का चांस हो गया है, पूरी तरह से हो गया है। अब आपका रिजल्ट इसी सप्ताह में देखने को मिल जाएगा। टाइम उधर ज़रूर लग गया, कुछ कारण ऐसे थे लोक सेवा आयोग में जहाँ पर लोगों की व्यस्तता भी थी। और दूसरा कारण उन्होंने ये बताया कि जो लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित परीक्षाएँ हैं, कई परीक्षाओं को उनको कराना था इधर और इधर चल भी रहा है, इसीलिए उसमें समय लग रहा है। लेकिन वो जल्दी आएगा, मेंस के एग्ज़ाम के लिए डेट एक्सटेंड होगा, ऐसी पूरी संभावना मिल गई है, सूचना मिल गई है। आती है उसके बाद बात आपका, हाँ आप पूछ रहे थे यूपी टीटी का जो एग्ज़ाम जो है कैंसिल हुआ है सर, उसके बारे में कुछ जानकारी। देखिए, उसके बारे में रणनीति बन रही है, एग्ज़ाम को कराने की पूरी संभावना है कि आपके जनवरी के फर्स्ट वीक तक या सेकंड वीक तक एग्ज़ाम होगा। फर्स्ट वीक में चांस ज़्यादा है आपका यूपी टीईटी का एग्ज़ाम जनवरी के फर्स्ट वीक तक, यानी कि 10 जनवरी के पहले आपका ये एग्ज़ाम कराने की पूरी पॉसिबिलिटी बनी हुई है, वो एग्ज़ाम हो जाएगा।
जूनियर एडिटर से रिलेटेड आप जानते हैं जो प्रक्रिया प्रोसेस आगे बढ़ा था वो आगे बढ़ा हुआ है। जिन लोगों के इंडेक्स अच्छे बन रहे हैं और जिनके क्वेश्चन काफ़ी अच्छे रिटर्न में हो पाए हैं, उनकी पॉसिबिलिटी तो बनती ही है और वो सेलेक्ट हो सकते हैं। तो ऐसे लोगों को हम कहेंगे कि अपना डॉक्यूमेंट्स जो है वो ज़रूर रेडी रखेंगे। नेक्स्ट है बात आपकी इसके अलावा जो आती है कि न्यू एडवर्टीजमेंट जो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का है, वो उसमें कौन से सब्जेक्ट ऐसे हैं जो नहीं रहेंगे। जैसे जीव विज्ञान है बायोलॉजी का, तो बायोलॉजी के पद रहेंगे, बायोलॉजी की सीट आ रही है और कला का भी होगा इसमें। एक चीज़ और आ, आ रहा है इसमें जो प्रिंसिपल की सीट भी आ रही है। 2011 2013 में प्रिंसिपल की सीट आई थी, लेकिन 2016 का जो वैकेंसी था और 2021 की जो वैकेंसी थी उसमें प्रिंसिपल का पोस्ट नहीं आ पाया था। इस बार वो पोस्ट आ रहा है, अच्छी संख्या में आ रहा है, ये जानकारी तो मिल गई है। और बाकी जो 25 परसेंट की वेटिंग थी उसकी अभी कोई सूचना नहीं मिली है और ना तो उस पर कोई अभी तक बात हुई है, ना उस पर कोई अभी मीटिंग हुई है, ना उसका कोई डिसीजन हुआ है। तो ये सारी चीज़ें थी। हाँ, ये है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की जो वैकेंसी है पीजीटी और टीजीटी और प्रिंसिपल की, ये मिला करके मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड हो सकती है। ट्वेंटी सेवन थाउजेंड ही हो ये श्योर नहीं है हम, और हो जाए तो सो फार सो गुड, उससे भी ज़्यादा हो जाए, ज़्यादा से जो ज़्यादा लोगों को अवसर मिले। और ये एग्ज़ाम की बात आती है कि सर कहते हैं, आप पूछते हैं कि सर एग्ज़ाम किसका कब तक हो सकता है, तो देखिए अभी तो एडवर्टीजमेंट आ गए और इलेक्शन भी करीब है। आचार संहिता लगने के बाद स्थिति आप जानते हैं कि इलेक्शन की तैयारी ज़ोरों पर होती है, तो यहाँ पर और सारे कार्य जितने होते हैं सब पोस्टपोन किए जाते हैं, एक्सटेंड किए जाते हैं, तो कैंसिल कर दिए जाते हैं। तो एग्ज़ाम होने की पॉसिबिलिटी कम दिख रही है। हाँ, लेकिन एडवर्टीजमेंट आ जाएगा, एग्ज़ाम आपका होने का चांस इलेक्शन के बाद ही दिख रहा है, उसके पहले तो नहीं दिख रहा है। और अगर गवर्नमेंट करा ले जाती है एग्ज़ाम तो ये बहुत अच्छी बात होगी और एक सराहनीय कदम होगा। ये था आप लोगों के लिए अब तक। बाकी और जो आपसे रिलेटेड डाटा इन्फॉर्मेशन है वो सब आपको हम बताते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thanks. Have a nice day.